सो फाइनली दोस्तों आप लोग देखोगे Brightcom Group ने अपने क्वार्टर टू के रिजल्ट डिस्क्लोज कर दिए हैं जो भी प्रीवियस ईयर के थे। तो चलिए देख लेते हैं रिजल्ट्स कैसे हैं और इसका जो इम्पैक्ट है वो हमें आखिरकार कैसा देखने को मिलने वाला है स्टॉक के ऊपर। तो चलो जानते हैं डिटेल में। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देखोगे हम डिस्कस करेंगे अभी इसके जो कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट्स है उसको लेकर all figure in rupees lakh में दिया गया, अभी इसे करोड़ में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो ये आपको करंट क्वार्टर ये जो आपको सितंबर क्वार्टर वो देखने को मिलेगा, ये जून क्वार्टर है और ये आपको देखने को मिलेगा अभी प्रीवियस ईयर का सितंबर क्वार्टर, ठीक है। तो आपके बार जो टोटल इनकम हमें देखने को मिली थी इसके अंदर, जो रुके हुए रिजल्ट है उसके अंदर, तो वो यहाँ पर देखोगे भी लगभग अठारह सॉरी एक लाख इक्यासी हज़ार तीन सौ अट्ठाईस लाख करोड़ में कन्वर्ट करोगे तो बनेगा भी ये लगभग अठारह सौ तेरह करोड़ की इनकम जो प्रीवियस क्वार्टर में थी, यानी कि जो जून क्वार्टर में हमें देखने को मिली थी सोलह सौ नब्बे करोड़ की, और वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर यानी कि प्रीवियस ईयर के जून सितंबर क्वार्टर में देखने को मिली थी सोलह सौ अस्सी करोड़, यानी कि इनकम में काफ़ी अच्छा जंप रहा है भाई, ठीक है। इसके अलावा आप लोग देखोगे इसके एक्सपेंस यानी जो कंपनी ने खर्चे किए हैं, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो अभी टोटल एक्सपेंसेस कैसे हैं, तेरह सौ उनतीस करोड़ के, जो प्रीवियस क्वार्टर में थे भी बारह सौ चवालीस और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में थे बारह सौ पैंतीस। तो एक्सपेंस में भी हमें जो है अभी जंप देखने को मिला है Q two Q two Q और ईयर टू ईयर। तो इसके अलावा आपके बार जो हमें एक्सपेंस देखने को मिल रहा है वो इसके रिवेन्यू से तो कम ही है भाई, मतलब कंपनी ने सितंबर क्वार्टर में प्रॉफिट बनाया है, बट कितना प्रॉफिट है यहाँ पर देखोगे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स अगर बात करें तो तीन सौ बावन करोड़ का प्रॉफिट बनाया है, जो प्रीवियस क्वार्टर में था तीन सौ इक्कीस और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में था भी तीन सौ बीस करोड़। तो ये बात करें अभी हम प्रीवियस क्वार्टर की, ठीक है, क्वार्टर टू रिजल्ट्स की, जो होल्ड हुए थे या फिर रुके हुए थे, जिसकी वजह से इसके ऊपर मार्क जो एन एस सी सर्कुलर है वो यहाँ पर लगा हुआ था। तो अब यहाँ से अच्छे रिजल्ट्स हैं, आज भी स्टॉक में अपर सर्किट देखने को मिला है और आगे भी हमें जो है अभी नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में भी सर्किट देखने को मिल जाएगा। अर्निंग पर शेयर आप लोग देखोगे एक रुपये चौहत्तर पैसे, एक उनसठ प्रीवियस में थी और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में भी एक उनसठ। तो रिजल्ट्स आउटस्टैंडिंग आए हैं अभी, जैसी उम्मीद थी वैसे रिजल्ट्स हैं। नोट्स आप लोग एक बार डिटेल में वीडियो को पॉज करके ये पढ़ लेना, ठीक है। एसेट्स वगैरह वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। तो यही अपडेट्स हैं, इसके अलावा कोई और अपडेट्स नहीं है अभी। And thank you for watching the video.